नमस्कार दोस्तों स्वाल सभी टेक्नो वर्ल है मैं नाम विशाल और दोस्तों आप सभी लोग जैसे कि जानते हैं कि 26 और 27 जुलाई को Amazon Prime Day Sale आने वाला है मतलब कि अगर आप एक Amazon Prime Member हैं तो आपके लिए काफी सारे offers, discounts unlock हो सकते हैं 26 और 27 जुलाई को तो दोस्तों यहाँ पर आपको काफी सारे discounts मिल जाएं काफी सारे offers मिल जाएं उसी के साथ में अगर आपके पास हम HDFC का debit card, credit card या फिर अगर आप EMI में कोई भी चीज को purchase करना चाहते हैं तो आपको 10% instant discount मिल जाएं तो दोस्तों काफी सारे offers और discounts मिलने वाले हैं आपको और आज किस वीडियो हम discuss करने वाले laptops जो कि आपको under the budget of 70,000 मिल सकता है और programming के लिए काफी अच्छा laptop हो सकता है तो दोस्तों आप में से काफी सारे लोग थे जो कि 70,000 से budget के नीचे अच्छे laptop से पूछ रहे हैं तो दोस्तों आज किस वीडियो में हम specially core i5 11 generation साथ में आने वाले laptops को चेक आउट करने वाले जिसमें आपको core i5 11 generation का processor मिलेगा और जो कि 70,000 के budget के नीचे होंगे तो उने laptops को आज हम चेक आउट करने वाले हैं और जिसके उपर आपको अच्छा discount मिल सकता है amazon के इस prime day sale में तो दोस्तों at least to at least यहां पे जो भी prices आपको देखने हों मिल रही है ऐसा हो सकता है कि amazon prime day sale में almost 2,000 रुपीज या फिर 3,000 रुपीज तक का आपको discount मिल सके और अगर आप यहां पे HDFCI credit debit card use करेंगे तो उसके साथ में आपको और भी additional discount मिल जाएगा तो सबसे पहला जो laptop हमारे पास में है वो डेल वास्टो 3414 इंच का laptop है जहां पे आपको full HD anti-glare display मिलता है साथ में 11 generation core i5 1135 G7 processor 8GB RAM 1 TV hard disk और integrated graphics मिलता है with Windows 10 and Microsoft Office pre-install तो दोस्तों इसका जो pricing है वो 52,690 रुपीज है and one of the good laptops हम इसको कह सकते हैं programming and coding के purpose से तो अगर आप एक student है अगर आप एक programming laptop लेना चाहते है तो यह one of the good laptops हो सकता है at a beginner's point of view और जिसको आप काफी ज़्यादा time तक use भी कर पाएंगा मतलब कि 4-5 years तक आप इसको अराम से use कर सकेंगे सिर्फ और सिफ इस laptop में जो एक चीज़ कमी है जिसको आप आप अप्ग्रेड कर सकते हैं by the way वो है SSD का इसके नदर आपको जो मिलता 1TB का hard disk है SSD नहीं मिल रहा है तो आप maybe बाद में अगर आपको लगता कि speed बगरा को slow है आप performance को आपको increase करने की ज़रूरत है तो बाद में आप एक SSD को इसके नदर add कर सकते हैं तो यह laptop काफी अच्छी तरीके से perform करे है काफी ज़्यदा time तक के लिए तो दोसों यह laptop 52,690 रूपीज का है इसके बाद में जो हमारे पास में laptop Dell का ही है Inspiron 3501 laptop जो कि 15.6 इंच का laptop है और इस laptop में आपको मिलता full HD display जो कि यहाँ पे काफी जादा narrow bezels के साथ में आता है प्लस इसकी के साथ में यहाँ पे 11th generation Core i5 1135 G7 same processor मिल रहा है 4GB RAM है 1TB का hard disk 256GB SSD Windows 10 और Microsoft Office pre-install मिल रहा है तो दोसों इस laptop को जो pricing 55,799 रूपीज है और यह laptop भी काफी अच्छा laptop लेकिन इस laptop में भी एक कमी है जो कि यहाँ पे 4GB RAM है तो दोसों यहा 1000 का laptop है लेकिन जो RAM यहाँ पे है सिर्फ और से 4GB है जो कि यूज्वली अगर आप एक प्रोग्रामिंग परपस से कर एक laptop परचेस कर रहे हैं तो मैं यूज्वली रेकमेंड करता हूं कि आपके पास में at least 8GB of RAM होना चाहिए लेकिन फिर भी उसको आप बाद में अप्ग्रे 5 laptop है यह one of the good laptops है and right to the point है because यहाँ पे आपको 15.6 inch का full HD display मिलता है उसी के साथ में Core i5 11 generation का processor मिल रहा है 8GB RAM है 512GB का SSD है Windows 10 आपको मिलता है उसाथ में Iris XE graphics card integrated है यहाँ पे तो दोस्तों यह जो laptop 56,490 रुपीस में आपको मिलता है और यह one of the good laptops हो सकता है जहाँ पे आपको कोई भी कमी नहीं देखने का मिले क्योंकि दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले चीज़ आपको Core i5 processor मिला जो कि programming perspective से काफी अच्छा है 8GB RAM है जो कि minimum requirements को हमारे meet out करता है 512GB का SSD है जो कि काफी अच्छी चीज़ है कि मतलब यहाँ पे अगर आपको faster performance के लिए जरू है faster storage की तो यहाँ आपको 512GB का SSD मिल रहा है जिसको आप काफी ज्यादा अच्छी तरीके से storage वगरा के लिए भी use कर सकते हैं and Windows 10 आपको मिल रहा है इसके अंदर 15.6 inch का full HD display के साथ में या आता है 56,490 रूपीस इसका pricing है दोस्तों यह one of the very good laptops हो सकता है आपके लिए programming perspective से इसी के साथ में हमारे पास में जो next laptop और Lenovo IdeaPad Slim 3 2021 का model laptop है जो की काफी अच्छा laptop है क्योंकि यहां भी आपको 11th generation Core i5 processor मिला है जो की 15.6 inch के display के साथ में आता है यहां भी आपको full HD display मिला है जो की 250 nits के brightness साथ में आता है और 8GB का रहा है मैं 512GB SSD Windows 10 Microsoft Office pre-install मिलता है and जो चीज यहां भी आपको advantage देखन calculate keyboard मिला जो की काफी अच्छी चीज है उसी साथ ने 2 years की warranty मिल रही है तो दोसों यहां पे already आपको 2 years की warranty मिल रही है मतलब को extension वगरा करने की जरूरत नहीं पड़ती है जो की usually हमको one year का से warranty मिलता बाद में extension करना पड़ता है लेकिन यहां पे आपको by default 2 years की warranty मिले जो की काफ अच्छी चीज है तो दोसों इसका जो pricing है 57,990 रुपीज है मतलब 58,000 रुपीज का यह laptop है यहां इन stock August 30 को आ जाएगा लेकिन इसके लिए आप prior booking कर सकते है तो दोसों यह laptop जो है one of the best laptop आपके लिए हो सकता है programming के perspective से क्योंकि दोसों यहां पे आपका जो need था कि Microsoft Office जो आप आपको यहां पे मिल जा रहा है उसी के साथ में backlit keyboard मिल रहा है प्लस आपको one year का additional warranty मिल रहा है जो की काफी अच्छी चीज है तो इसलिए यह one of the good laptops हो सकता है programming के perspective से under the budget of 60,000 रुपीज और दोसों इसके बाद में जो next laptop आपको मैं recommend करूंगा Lenovo का IdeaPad Slim 5 laptop है जहां पे आपको 11 generation का processor मिलता है Core i5 यह 14-inch का full HD IPS display के साथ में आता है तो दोसों यहां पे weaving angles जोंगे काफी अच्छे होंगे उसी के साथ में 8GB का आपको यहां पर RAM मिलता है 512GB SSD मिलता है Windows 10 Office pre-installed मिल रहा है साथ में fingerprint reader भी है इसके अंदर और दोसो backlit keyboard भी आपको मिल जाता है तो दोसों यहां 300 minutes के brightness के साथ में आता है तो यह काफी अच्छा display है over in all यहां पर brightness जो काफी ज्यादा अच्छी है आपको देखने मिलती मतलब कि अगर आप कभी बहार daylight में काम कर रहे हैं तो आप बहुत ही आसानी से यहां पर काम कर सकते हैं इसके display के ऊपर क्योंकि यहां पर brightness जो काफी अ AG का ही यह सिरफ और सेफ लापटाप तो काफी lightweight काफी portable and aluminum surface आपको यहां पर design देखने में मिलता है जो कि काफी अच्छी चीज़ है तो दोसर यह one of the very good laptops हो सकता है 14-inch का laptop है यह next जो हमारे पास में लापटाप वो Dell Inspiron 3501 laptop जो की 63,000 रुपीस में आता है and 15.6 inch के full HD display के साथ मे 11th generation Core i5 processor है 8GB RAM 1TB hard disk 256GB SSD Windows 10 Microsoft Office pre-installed मिलता है with addition to that आपको यहां पर 2GB का graphics card भी मिला जो की NVIDIA graphics card है तो दोसो यहां पर अगर आपको video editing वगरा करनी है या फिर slide gaming वगरा करनी है तो अगर आपको कहें पर graphics card का need है तो दोसो यह laptop आपको वो भी requirement पूरा कर सकती जैसे कि gaming वगरा य यूज करना चाहते है अच्छी तरीके से तो दोसो यह laptop one of the very good laptops हो सकता है उन purpose के लिए यहां पर प्राइसिंग अवेलिबल है currently 63,700 रुपीस है और यह very good laptop है फॉर मतलब coding, programming as well as कोई भी video editing या फिर फोडोशॉप पर पर पस से है और इसके बाद में चो next laptop आपको मैं recommend करूं लेनोग का ideapad slim 5i laptop है जहां पर 11th generation core i5 processor मिला है 15.6 inch का full HD IPS display मिलता है 8GB RAM है 1TB hard disk है 256GB SSD है Windows 10 Microsoft Office pre-install मिलता है MX450 2GB का graphics card भी मिलता है जो कि one of the very good graphics cards है अगर आप video editing अगरा करना चाहते है तो बहुत ही आसानी साब video editing कर सकते है उसी के साथ में अगर आप AutoCAD यूज करना चाहते है या फिर कोई भी another 3D modeling वगरा software भी यूज करना चाहते तो बहुत ही अच्छी तरीके से आप यहां पर यूज कर सकते हैं इस laptop के अंदे and over in all here जो laptop है हम कह सकते हैं कि complete all-in-one laptop है जहां पर आप सब कुछ कर सकते हैं and काफी अच्छा यह laptop है काफी sleek design है कि 1.66 kg का laptop तो portable laptop भी है बहुत easily portable laptop तो काफी अच्छा है यह laptop है साथ में आपको यहां पर IPS display मिला है 300 minutes का brightness मिल रहा है तो दोस्तों यह laptop one of the very good laptops है and मैं highly recommend करूंगा कि अगर आपको एक complete full performance वाला एक पैक्ट अप एक laptop की ज़रूरत है तो दोस्तों आप इस laptop साथ में जा सकते हैं इसका pricing हाला की पुर आपकलेट keyboard मिल जा रहा है aluminum surface design मिल जा रहा है graphics card मिल जाता है जो कि MX450 है 2GB का प्लस यहां में जो storage वगरा भी वह भी काफी अच्छी तरिक्राइब का hard disk मिल जा रहा है 256GB का SSD है तो दोस्तों यह one laptop आपके लिए हो सकता है जिसको आप काफी जादा time तक के लिए use कर सकते है और इसके अलावा कुछ और भी laptops हैं जो भी कि अगर आप चूज करना चाहें तो चूज कर सकते हैं जैसे HP का 15 laptop है जो ही 2021 का model है जहां पर core i5 processor मिला 8GB करा है 512GB SSD 15.6 inch का full HD display मिल रहा है Windows 10 and Microsoft Office pre-install बिलता है built-in Alexa के साथ में आता है 59,990 रुपीस इसका pricing है इसी के साथ में एक और laptop है जो कि यहां पर Dell का laptop, Dell Inspiron 3501 laptop जो कि 15.6 inch का laptop once again full HD display के साथ में आता है core i5 11 generation processor आपको मिल रहा है 8GB RAM, 1TB hard disk 256GB SSD, Windows 10, Microsoft Office 2019, pre-install मिल रहा है backlit keyboard है इसके अंदर लेकिन दोस्तों अगर आप देखेंगे तो इन दोनों laptop से comparison में मैं आपको एक laptop जो recommend करोंगा वो होगा कि Lenovo IdeaPad Slim 3 laptop क जो कि इसका pricing भी कम है and over in all जो features आपको इन दोनों laptops मिल रहे है HP वाले में और Dell वाले में इससे better features आपको already यहां पर Lenovo मिल जा रहे है जहां पर सबसे बड़ी जो चीज यहां पर आपको मिल रही हो है 2 years के warranty तो दोसको काफी अच्छा है यहां पर यह laptop है as compared to these laptops but then to अगर आप आपको choice है HP की तरफ या फिर Dell की तरफ तो आप इन laptops साथ में जा सकते हैं यह भी काफी अच्छे laptops है performance wise कोई भी issues नहीं लेकिन pricing wise थोड़ा सा better यहां पर Lenovo का जो pricing है थोड़ा सा better है तो दोस्तों यह थे मेरे complete recommendation for laptops जो कि आप programming के लिए use कर सकते है under the budget of 70,000 rupees इन सभी laptops के पर आ membership ले लीजिए उसका link आपको नीचे description मिल जाएगा इन में से अगर आप कोई भी laptop को checkout करना जाते है उन सभी का भी link आपको नीचे description में दिया गया है आप जाके वहां से एक बाद चेक आउट कर सकते हैं और purchase भी कर सकते हैं तो दोस्तों यह था मेरा complete video 70,000 से कम budget के laptop के बारे कर दोस्तों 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 कर दोस्तों